नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आज हम सॉल्व करेंगे अपने रिडॉक्स अभिक्रिया वाले चैप्टर के कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि हमारे पेपर में पूछे जा सकते हैं। और इससे हमारा जो चैप्टर है, जितने भी कॉन्सेप्ट्स हमने पढ़े हैं या फिर चैप्टर पढ़ते हुए जितने भी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हमने की है, उसको एक बार रिवाइज करने का टाइम है, ठीक है? तो इनको अच्छे से सॉल्व करना है अपनी नोटबुक में। देखिए, पहला क्वेश्चन है, ऑक्सीकरण संख्या ज्ञात करनी है आपको। आपको पहला जो इसमें कंपाउंड दिया गया है वो है CaO2 और इसमें आपको ज्ञात करनी है ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्या या फिर ऑक्सीडेशन स्टेट। तो देखिए, कैल्शियम की जो ऑक्सीकरण संख्या होती है वो हमें मालूम है, वो होती है प्लस टू। ऑक्सीजन की हमें ज्ञात करनी है जिसे हम मान लेंगे एक्स, ठीक है। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे? प्लस टू प्लस ऑक्सीजन के यहाँ पर कितने परमाणु हैं? दो एटम्स हैं, तो two into x equals to क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया two plus two x equals to zero, यानी कि two x equals to minus two, यानी कि x equals to minus one, ठीक है। तो जो दिया गया कंपाउंड है यानी कि CaO2, इसमें ऑक्सीजन की ऑक्सीडेशन स्टेट या फिर ऑक्सीडेशन नंबर कितना है? माइनस वन है, ठीक है। ये समझ में आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो अब है सोडियम हाइड्रोजन सल्फेट, ठीक है, यानी कि NaHSO4। इसमें सल्फर के लिए आपको ऑक्सीकरण संख्या या फिर ऑक्सीडेशन स्टेट ज्ञात करनी है।
देखिए, सोडियम की ऑक्सीडेशन नंबर हमें मालूम है कितना होता है, प्लस वन। हाइड्रोजन का क्या होता है, ये भी होता है प्लस वन। और ऑक्सीजन का क्या होता है, ये होता है माइनस टू। तो सल्फर की ऑक्सीकरण संख्या फिलहाल हम मान लेते हैं x। अब हम ज्ञात करते हैं, देखिए प्लस वन प्लस फिर से वन, ठीक है, प्लस एक्स, और यहाँ पर ऑक्सीजन के कितने एटम्स हैं, चार परमाणु हैं, तो four into minus two equals to क्या हो जाएगा, जीरो, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, one plus one plus x minus four two ज़ा एट इक्वल्स टू ज़ीरो, ठीक है। तो two plus x minus eight equals to zero और x माइनस ये क्या हो गया, सिक्स इक्वल्स टू ज़ीरो, तो x इक्वल्स टू आ गया है प्लस सिक्स। तो जो दिया गया कंपाउंड है यानी कि NaHSO4, जिसको बोला जाता है सोडियम हाइड्रोजन सल्फेट या फिर सोडियम बाइसल्फेट, तो इसमें सल्फर की जो ऑक्सीडेशन संख्या है या फिर ऑक्सीडेशन नंबर है वो है प्लस सिक्स, ठीक है। तो इसको भी हम लोग समझ गए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है कि K2MnO4 यानी कि पोटेशियम परमैंगनेट में आपको मैग्नीज के लिए ऑक्सीडेशन नंबर या फिर ऑक्सीकरण संख्या ज्ञात करनी है। तो देखिए, पोटेशियम के लिए आपको पता है कि इसकी ऑक्सीडेशन नंबर कितनी होती है, प्लस वन होती है। ऑक्सीजन के लिए आपको पता है इसका ऑक्सीकरण संख्या माइनस टू होती है। अब इसमें आपने मैग्नीज के लिए ज्ञात करनी है, जिसे फिलहाल के लिए हम x मान ले रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए पोटेशियम के लिए दो एटम्स हैं, तो टू इंटू वन हो गया, plus x plus minus two into किससे हो जाएगा, फोर, क्योंकि चार ऑक्सीजन के परमाणु हैं, equals to zero. Two plus x minus eight equals to zero, तो x minus six equals to आ गया है जीरो और यहाँ पर x की वैल्यू आ गई है प्लस सिक्स। तो यानी कि जो मैग्नीज है यहाँ पर उसके लिए ऑक्सीडेशन स्टेट या फिर ऑक्सीकरण संख्या क्या है, ये है प्लस सिक्स। तो हम लिख सकते हैं कि दिए गए कंपाउंड या फिर दिए गए यौगिक यानी कि पोटेशियम परमैंगनेट यानी कि K2MnO4 में मैग्नीज की ऑक्सीकरण संख्या या फिर मैग्नीज की ऑक्सीकरण स्टेट, ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है, प्लस सिक्स है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है H4P2O7 यानी कि पायरोफॉस्फोरिक एसिड के लिए आपको फास्फोरस की ऑक्सीकरण संख्या या फिर ऑक्सीडेशन नंबर ज्ञात करना है। तो देखिए यहाँ पर हम लोगों को मालूम है कि जो हाइड्रोजन है उसके लिए ऑक्सीडेशन नंबर क्या होती है, प्लस वन होती है, ठीक है। ऑक्सीजन के लिए भी हमें मालूम है क्या होती है, माइनस टू होती है।
फास्फोरस के लिए हमें ज्ञात करनी है तो इसे हम x मान लेते हैं। अब देखिए इसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर हाइड्रोजन के कितने परमाणु हैं? चार परमाणु हैं। तो four into plus one plus x और x के साथ में क्या मल्टीप्लाई होगा? टू भी मल्टीप्लाई होगा क्योंकि यहाँ पर फास्फोरस के दो एटम्स हैं। तो two into x plus seven क्योंकि ऑक्सीजन के सात एटम्स है into minus two equals to zero. अब देखिए फोर इंटू वन यानी कि four plus two x minus fourteen equals to zero तो ये कितना हो जाएगा? Two x minus ten equals to zero, two x equals to ten आ गया और x equals to ten upon two यानी कि प्लस फाइव। तो जो दिया गया कंपाउंड है यानी कि H four P two O seven, उसमें जो फॉस्फोरस की ऑक्सीकरण संख्या है या फिर जो ऑक्सीडेशन नंबर है या फिर ऑक्सीडेशन स्टेट है वो क्या है? प्लस फाइव है, ठीक है। तो इसका एक और क्वेश्चन देखते हैं। H two S two O seven यानी कि डाइसल्फ्यूरिक एसिड, इसमें आपको सल्फर की ऑक्सीकरण संख्या या फिर ऑक्सीडेशन स्टेट ज्ञात करनी है। तो हम लोगों को मालूम है कि हाइड्रोजन की जो ऑक्सीकरण नंबर होता है वो होता है प्लस वन, ऑक्सीजन के लिए होता है माइनस टू, ठीक है। सल्फर के लिए हमें ज्ञात करना है तो इसे हम x मान लेते हैं। अब देखिए हाइड्रोजन के कितने एटम्स हैं? दो एटम्स हैं, तो दो गुणा प्लस वन, ठीक है, प्लस यहाँ पर सल्फर के दो एटम्स हैं तो ये हो जाएगा टू एक्स प्लस ऑक्सीजन के कितने परमाणु हैं? सात हैं, तो seven into minus two equals to क्या आ जाएगा? जीरो आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए ये हो गया two plus two x minus fourteen equals to zero, ठीक है। अब देखिए two x minus twelve equals to zero, two x equals to हो गया ट्वेल्व और एक्स इक्वल्स टू क्या हो गया? ट्वेल्व अपॉन टू यानी कि प्लस सिक्स। तो जो दिया गया कंपाउंड है यानी कि डाइसल्फ्यूरिक एसिड या फिर H two S two O seven, उसमें जो सल्फर है उसकी ऑक्सीकरण संख्या या फिर ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है? प्लस सिक्स है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न अभिक्रिया प्रकृति में रिडॉक्स अभिक्रिया है, औचित्य बताएं। तो हम लोगों को एक बात मालूम है कि रिडॉक्स अभिक्रिया का क्या मतलब होता है, जहां पर ऑक्सीकरण और अपचयन दोनों ही टाइप की अभिक्रियाएं हो रही हों, और अगर हम ऑक्सीडेशन नंबर के बेसिस पर इसको बात करें तो हम क्या बोल सकते हैं कि अगर एक अभिकारी स्पीशीज की ऑक्सीकरण संख्या में वृद्धि हो रही है या बढ़ रही है ऑक्सीडेशन नंबर, तो दूसरी स्पीशीज में जो ऑक्सीकरण संख्या है वो कम होनी चाहिए। यही तो ऑक्सीकरण और अपचयन दोनों को बता रहा है और तभी बन रही है रिडॉक्स अभिक्रिया।
तो इस अभिक्रिया में भी हमें चेक करना पड़ेगा कि यहाँ पर कौन सी स्पीशीज की ऑक्सीकरण संख्या में वृद्धि हो रही है और कौन से में कमी हो रही है। अगर दोनों ही हो रहा होगा तो ये जो रिएक्शन बनेगी वो रिडॉक्स अभिक्रिया कहलाएगी। ठीक है, तो चलिए इसको चल के सॉल्व करते हैं। देखिए, पहले तो हमें जो समीकरण दी गई है उसको ही नोट करेंगे। CuO यानी कि कॉपर ऑक्साइड जो कि सॉलिड स्टेट में है, H2 यानी कि हाइड्रोजन गैस, और यहाँ पर बन रहा है कॉपर जो कि सॉलिड स्टेट में है, प्लस जल का अणु यानी कि H2O। ठीक है, अब देखिए कॉपर, कॉपर की जो ऑक्सीकरण अवस्था होती है या फिर ऑक्सीडेशन नंबर होता है वो क्या होता है, वो ज्ञात होगा यहाँ से, क्योंकि ऑक्सीजन का हमें पता है क्या होता है, माइनस टू होता है। तो कॉपर का क्या हो जाएगा, देखिए ये इसको हम मान लेते हैं x और ये हो गया माइनस टू क्योंकि ऑक्सीजन का एक ही परमाणु है बराबर जीरो, तो x इक्वल्स टू आ गया है प्लस टू। तो यानी कि यहाँ पर कॉपर की ऑक्सीकरण अवस्था क्या हो जाएगी, प्लस टू हो जाएगी। ठीक है, इसे हमने मिटा दिया। अब देखिए जो ये हाइड्रोजन है ये तो अपनी मूल अवस्था में है, तो यहाँ पर इसकी ऑक्सीकरण स्टेट क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। कॉपर भी अपनी मूल अवस्था में है तो इसकी ऑक्सीकरण अवस्था भी जीरो हो जाएगी। H2O हाइड्रोजन की हमें पता है कि प्लस वन ऑक्सीकरण अवस्था होती है, ऑक्सीजन की हमें पता है कि माइनस टू ऑक्सीकरण अवस्था होती है। तो अब देखिए कहाँ कहाँ पर चेंज आ रहा है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर हाइड्रोजन के जो ऑक्सीकरण अवस्था है वो है जीरो, और इस साइड पर जो हाइड्रोजन की ऑक्सीकरण अवस्था है वो है प्लस वन। इसका मतलब है यहाँ पर ऑक्सीडेशन नंबर में वृद्धि हो रही है या फिर बढ़ोतरी हो रही है, और जब ऑक्सीकरण संख्या में वृद्धि होती है तो वो कौन सी अभिक्रिया होती है, वो होती है ऑक्सीडेशन रिएक्शन या फिर ऑक्सीकरण अभिक्रिया। तो एक अभिक्रिया तो इसमें हमने देख ली। दूसरा यहाँ पर देखिए जो कॉपर है, कॉपर की प्लस टू ऑक्सीकरण स्टेट है, यहाँ पर कॉपर की जीरो ऑक्सीकरण स्टेट है। तो इसका मतलब है कि जो कॉपर है उसकी ऑक्सीडेशन नंबर में हो रही है कमी। ठीक है, और जब ऑक्सीडेशन नंबर में या फिर ऑक्सीकरण अवस्था में कमी होती है, इसका मतलब वो कौन सी अभिक्रिया होती है, वो होती है अपचयन अभिक्रिया या फिर रिडक्शन रिएक्शन। ठीक है, तो देखिए इस वाली समीकरण में या फिर इस अभिक्रिया में ऑक्सीकरण और अपचयन दोनों ही हो रहा है, इसीलिए ये अभिक्रिया कौन सी अभिक्रिया कहलाएगी, ये कहलाएगी रिडॉक्स अभिक्रिया या फिर अपचयोपचय अभिक्रिया या फिर रिडॉक्स रिएक्शन। ठीक है, इतनी बात समझ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन भी सेम ही है कि निम्न अभिक्रिया प्रकृति में रिडॉक्स अभिक्रिया है, औचित्य बताएं। तो जैसा कि मैंने अभी इससे पहले भी आपको बताया कि रिडॉक्स रिएक्शन कौन सी होती है, जहां पर ऑक्सीकरण और अपचयन दोनों ही टाइप की अभिक्रियाएं हो रही होती हैं। ठीक है, तो इस अभिक्रिया को पहले हम एक बार लिख लेते हैं। फोर एन एच थ्री यानी कि अमोनिया प्लस फाइव ओ टू यानी कि ऑक्सीजन और ये मिलकर बना रहे हैं नाइट्रिक ऑक्साइड या फिर नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड गैस प्लस छह जल के अणु हैं, ठीक है। अब सबसे पहले हमें इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट्स लिखनी होंगी, है ना। तो यहाँ पर देखिए हाइड्रोजन की जो ऑक्सीडेशन स्टेट होती है वो क्या होती है, प्लस वन होती है। अब हम यहाँ से ज्ञात करेंगे कि नाइट्रोजन की यहाँ पर ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होनी चाहिए। तो देखिए ये हो जाएगा फोर एक्स, क्योंकि नाइट्रोजन के चार परमाणु होने चाहिए, प्लस फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, यानी कि बारह परमाणु किसके हैं, हाइड्रोजन के हैं। तो ये हो गया twelve into one equals to zero, four x plus twelve equals to zero, four x equals to minus twelve, तो एक्स इक्वल्स टू कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा माइनस थ्री। तो यहाँ पर जो नाइट्रोजन है उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट या फिर ऑक्सीकरण संख्या कितनी हो गई है, माइनस थ्री हो गई है। ऑक्सीजन की यहाँ पर मूल अवस्था में है तो जीरो हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पर देखिए ऑक्सीजन की माइनस टू होती है, तो यहाँ पर ज्ञात कीजिए नाइट्रोजन की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या हो जाएगी, ये हो गया फोर इंटू एक्स प्लस ऑक्सीजन के कितने परमाणु हैं, चार हैं, तो four into minus two equals to हो गया zero, four x minus eight equals to हो गया ज़ीरो, फोर एक्स इक्वल्स टू हो गया एट और एक्स इक्वल्स टू हो गया एट अपॉन फोर यानी कि टू या फिर प्लस टू, ठीक है। तो इसका मतलब है यहाँ पर जो नाइट्रोजन है उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी प्लस टू, ठीक है। अब जल के अणु में देखिए तो यहाँ पर जो हाइड्रोजन है इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस वन हो जाएगी, ऑक्सीजन के लिए हो जाएगी माइनस टू, ठीक है। अब चेक कीजिए क्या इसमें ऑक्सीकरण और अपचयन दोनों ही टाइप की अभिक्रियाएं हो रही हैं या फिर नहीं हो रही हैं। तो देखिए सबसे पहले नाइट्रोजन पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर इसकी ऑक्सीकरण अवस्था या फिर ऑक्सीकरण नंबर क्या है, माइनस थ्री है, यहाँ पर क्या है, प्लस टू है। इसका मतलब है कि ऑक्सीकरण अवस्था में या फिर ऑक्सीडेशन नंबर में हो रही है बढ़ोतरी या फिर वृद्धि। तो हम क्या लिख सकते हैं कि ऑक्सीडेशन नंबर में वृद्धि, ठीक है। और ऑक्सीडेशन नंबर में वृद्धि होने का क्या मतलब है, कौन सी अभिक्रिया हो रही है, ऑक्सीकरण अभिक्रिया हो रही है या फिर ऑक्सीडेशन रिएक्शन हो रही है, ठीक है। अब देखिए ऑक्सीजन के लिए, तो यहाँ पर ऑक्सीजन की जो ऑक्सीडेशन नंबर है वो क्या है, जीरो है, यहाँ पर क्या है, माइनस टू है, ठीक है। तो यहाँ पर हो रही है ऑक्सीडेशन नंबर में कमी या फिर ऑक्सीकरण अवस्था में कमी, और जब ऑक्सीकरण अवस्था में कमी होती है इसका मतलब है कि रिडक्शन हो रहा है या फिर अपचयन अभिक्रिया हो रही है।
और जब किसी अभिक्रिया में ऑक्सीकरण एवं अपचयन दोनों ही अभिक्रियाएँ होती हैं तो वो किस टाइप की अभिक्रिया बन जाती है? वो बन जाती है अपचयोपचय अभिक्रिया या फिर रिडॉक्स रिएक्शन। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो अगला प्रश्न है कि बताइए निम्न अभिक्रिया असमानुपातन अभिक्रिया यानी कि डिसप्रोपोर्शनल रिएक्शन का उदाहरण है या फिर नहीं है। तो अभिक्रिया है AgNH3 whole twice positive ion plus 2H positive ion और इनसे बन रहा है Ag positive ion plus two NH4 positive ion. ठीक है, तो असमानुपातन अभिक्रिया क्या होती है? जिसमें किसी एक तत्व की ही जो ऑक्सीकरण संख्याएँ हैं या फिर ऑक्सीडेशन नंबर अलग-अलग होती हैं या फिर अलग-अलग अनुपात में होती हैं, ये भी बोल सकते हैं, है ना। तो इस समीकरण या फिर इस अभिक्रिया में भी पहले हमें विभिन्न तत्वों की ऑक्सीडेशन स्टेट या फिर ऑक्सीकरण संख्या चेक करनी होगी और तभी हम बता सकते हैं कि क्या ये एक डिसप्रोपोर्शनल रिएक्शन का एग्जाम्पल है या फिर नहीं है। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले Ag यानी कि सिल्वर के लिए बात करते हैं। तो इसका जो ऑक्सीकरण संख्या होती है वो क्या होती है, क्या आप बता सकते हैं? देखिए हम लोग ज्ञात कर सकते हैं, है ना। अगर हाइड्रोजन की जो ऑक्सीकरण संख्या है वो क्या होती है, प्लस वन होती है। ठीक है, नाइट्रोजन की माइनस तीन हो जाए तो सिल्वर की कितनी होगी, चलिए इसको सॉल्व करते हैं। देखिए Ag की जगह पर हम रख लेते हैं X, ठीक है, यानी कि सिल्वर की जगह पर। अब देखिए नाइट्रोजन की है माइनस थ्री और नाइट्रोजन के कितने परमाणु हैं, दो परमाणु हैं। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, टू इंटू माइनस थ्री, ठीक है, प्लस हाइड्रोजन की कितनी है, प्लस वन है, थ्री टू ज़ा सिक्स हो गया और सिक्स इंटू क्या हो गया, वन हो गया। यहाँ पर एक पॉजिटिव चार्ज लगा हुआ है, इसका मतलब एक इलेक्ट्रॉन की कमी है, तो माइनस वन कर देंगे, इक्वल्स टू हो गया zero. X minus three to ज़ा six plus six minus one equals to zero, तो सिक्स से सिक्स हो गया cancel, x minus one equals to आ गया जीरो, तो x की वैल्यू कितनी आ गई है, प्लस वन आ गई है। इसका मतलब है जो सिल्वर है यहाँ पर Ag जिसका प्रतीक होता है, उसकी जो ऑक्सीकरण संख्या है वो कितनी हो गई है, प्लस वन हो गई है। ठीक है, दूसरी तरफ देखिए टू एच पॉजिटिव आयन, तो एकल परमाणविक स्पीशीज है, एक पॉजिटिव साइन लगा हुआ है, तो यहाँ पर जो इसकी ऑक्सीकरण अवस्था आ जाएगी प्लस वन आ जाएगी। यहाँ पर भी एकल परमाणविक स्पीशीज है और एक पॉजिटिव साइन लगा हुआ है, तो ये भी प्लस वन हो गई। ठीक है, और ये क्या हो जाएगा, यहाँ पर ये प्लस वन होगा और यहाँ पर नाइट्रोजन के लिए हो जाएगी माइनस थ्री।
तो देखिए, क्या कहीं पर भी ऑक्सीकरण संख्या में परिवर्तन आ रहा है? नहीं आ रहा है, है ना। यहाँ पर देखिए सिल्वर के लिए प्लस वन है, यहाँ पर भी प्लस वन है, यहाँ पर नाइट्रोजन की माइनस थ्री है, यहाँ पर भी माइनस थ्री है, हाइड्रोजन की प्लस वन ही है, ठीक है। तो इसका मतलब है यहाँ ना तो ऑक्सीकरण हो रहा है और ना ही अपचयन हो रहा है, तो इसलिए ये अभिक्रिया असमानुपातन अभिक्रिया नहीं है, ठीक है, उसका एग्जाम्पल नहीं है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो इसमें भी सेम ही क्वेश्चन है कि बताइए निम्न अभिक्रिया असमानुपातन अभिक्रिया का उदाहरण है या फिर नहीं है। Cl2 plus twice OH negative ion और यहाँ पर बन रहा है Cl negative, ClO negative और H2O। तो पहले हम इसी इक्वेशन को दोबारा से यहाँ पर लिखेंगे, फिर इसमें जो अलग-अलग तत्व हैं या फिर एलिमेंट्स हैं या फिर परमाणु या आयन है या जो भी स्पीशीज हैं उनके लिए क्या ज्ञात करने वाले हैं, उनकी ऑक्सीडेशन स्टेट ज्ञात करने वाले हैं और फिर चेक करेंगे कि क्या ऑक्सीकरण संख्या या फिर ऑक्सीडेशन स्टेट बदल रही है या फिर नहीं बदल रही है, ठीक है। सबसे पहले क्लोरीन के लिए देखिए, तो क्लोरीन यहाँ पर मुक्तावस्था में है तो यहाँ पर इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट हो गई जीरो, ठीक है। ओ एच नेगेटिव आयन है, ऑक्सीकरण की ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस टू, हाइड्रोजन की प्लस वन, ठीक है। यहाँ पर सी एल नेगेटिव है तो इसका मतलब यहाँ पर जो ऑक्सीडेशन स्टेट है माइनस वन हो जाएगी। यहाँ पर सी एल ओ नेगेटिव है तो इसका मतलब है यहाँ पर जो क्लोरीन है उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस वन हो जाएगी। ये तो माइनस टू ही रहेगा, ठीक है, ये प्लस वन ही रहेगा और ये माइनस टू ही रहेगा। तो इस वाली अभिक्रिया में क्या हो रहा है कि जो क्लोरीन है वो सी एल टू से सी एल नेगेटिव आयन में क्या हो रहा है, अपचयित हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट बदल रही है और C L O negative ion में ये क्या हो रहा है, ऑक्सीकृत हो रहा है। यहाँ पर जीरो था, यहाँ पर प्लस वन हो गया, ठीक है। तो इसको हम ऐसे बना भी सकते हैं। यहाँ पर ये क्या हुई है, ऑक्सीडेशन नंबर में वृद्धि हुई है, ठीक है, या फिर बढ़ोतरी हुई है। और जब बढ़ोतरी होती है ऑक्सीडेशन नंबर में तो इसका मतलब होता है कि ऑक्सीकरण अभिक्रिया हो रही है, यानी कि ऑक्सीडेशन रिएक्शन, ठीक है। वैसे ही यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कमी हो रही है ऑक्सीडेशन नंबर में, और जब ऑक्सीडेशन नंबर में होती है कमी तो इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि रिडक्शन हो रहा है, यानी कि अपचयन अभिक्रिया हो रही है। और जिस भी अभिक्रिया में ऑक्सीकरण और अपचयन दोनों ही अभिक्रियाएं होती हैं वो रिडॉक्स अभिक्रिया होती है। और असमानुपातन अभिक्रिया क्या होती है, जब एक ही तत्व अलग-अलग ऑक्सीडेशन स्टेट शो करे, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे क्लोरीन कर रहा है, यहाँ पर माइनस वन है, यहाँ पर प्लस वन है, जो कि सबसे पहले जीरो था, ठीक है। तो ये हो गई है असमानुपातन अभिक्रिया, ठीक है।
तो इस तरीके से ये वाला क्वेश्चन भी हमने कर लिया है सॉल्व। और हमने बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि हमारे पेपर में आ सकते हैं, ऐसे काफ़ी सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर ली है। अब आप ऐसे ही कुछ और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी कर सकते हैं और साथ ही साथ आपको इस चैप्टर के बाकी के जो लेक्चर्स हैं उनका भी रिवीजन करते रहना है ताकि आपकी जो क्वेश्चन की प्रैक्टिस है उसमें आपको हेल्प मिल सके।